Hello students, welcome to EduVector and this is Manisha Sharma. I hope आप बहुत अच्छे होंगे और आपके बोर्ड एग्जाम्स की तैयारी भी बहुत अच्छे से चल रही होगी। तो हम पढ़ रहे थे क्लास 10th का chapter first, chemical reactions and equations. इसकी थ्योरी कंप्लीट हो चुकी है। हमने हर एक थ्योरी को पूरे टॉपिक वाइज पढ़ाया है, बहुत अच्छे से पढ़ाया है। और अब हम इसके NCERT के एक्सरसाइज क्वेश्चंस कर रहे थे, जिसमें आज हम क्वेश्चन नंबर 7 देखेंगे। 6 क्वेश्चंस तक हम पढ़ा चुके हैं। कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप ज़रूर उन्हें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। क्लियर है? तो क्वेश्चन नंबर 7 है, write a balanced chemical equation for the following reactions. अब देखो 7th question में भी एक ही चीज़ दे दी है, क्या? बैलेंस्ड केमिकल इक्वेशन। ठीक है, क्या करना है हमें? बैलेंस करना है। अब आप कहेंगे जो लास्ट क्वेश्चंस करे हैं हमने 2-3 क्वेश्चन, उनमें भी बैलेंस ही करना था और इसमें भी बैलेंस्ड है, क्या डिफरेंट है? ये आपको बार बार क्वेश्चंस इसलिए दिए जा रहे हैं जिससे आपको इनके केमिकल फॉर्मुलेज याद हो जाएं, क्योंकि बहुत बच्चे ऐसे होते हैं उन्हें यही नहीं पता कि कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का फॉर्मूला क्या होता है, कैल्शियम कार्बोनेट का क्या होता है, और वो क्वेश्चन गलत। अगर आपको फॉर्मूला ही नहीं लर्न होगा तो 100% आपका बैलेंस भी नहीं हो सकता, और यही तो एग्जाम्स वाले चाहते हैं कि आप गलती करें। ठीक है, तो हमें सबसे पहला काम क्या करना है, हमें ये फॉर्मुलेज याद करने की कोशिश करनी है। तो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का फॉर्मूला होता है CaOH का होल ट्वाइस, कार्बन डाइऑक्साइड होता है CO2, calcium carbonate is CaCO3 and water is H2O। अब आप एक बात बताओ, अगर मैं इस कार्बोनेट की जगह CO2 लगा दूं, पहली बात तो मेरा फॉर्मूला गलत, और दूसरी बात जब मैं बैलेंस करूंगी तो वो भी गलत। क्लियर हो गई इतनी बात? आई समझ में? तो सबसे पहला काम है फॉर्मुलेज लर्न करना, और दूसरा काम है उन्हें बैलेंस करना सीखना। वो मैं आई बटन में आपको यहाँ पर आई बटन आपको दिख रहा होगा, वहां पर आपको बहुत आराम से समझ में आ जाएगी। ठीक है, और अलग से वीडियो बनाई हुई है बैलेंस ऑफ केमिकल इक्वेशंस की, आप वहां पर जाकर समझ सकते हैं, स्टेप वाइज समझाया हुआ है। क्लियर है? बाकी मैं इस चैप्टर की पूरी प्लेलिस्ट भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी। क्लियर है इतनी बात? तो आप वहां से पढ़ सकते हैं। चलो वापस आते हैं इसी पे। हम कर रहे थे क्या? Balance. Calcium 1, oxygen 1, oxygen 2, hydrogen 2, carbon 1, oxygen 2। सबसे पहले मैंने आपको यही समझाया हुआ है कि सबसे पहले हमें जो जितना है उसे उतना ही लिखना है। ठीक है, आगे आपको समझ में? सबसे पहले जो जितना गिवन है हमें बैलेंस करने से पहले ये देखना है कि कितना कितना अमाउंट हमारे पास है और कितना हम उसमें ऐड करके उसे चेंज करना है। क्लियर है इतनी बात? ठीक है, चलो अब हम करते हैं। कैल्शियम कितना है? 1, इधर कितना है? 1, बैलेंस्ड। ठीक है, अब एक एक करके देखेंगे। ऑक्सीजन 2 इधर है और 2 इधर है, ऑक्सीजन कितना हुआ? 4।
इधर कितने हैं? 3 इधर और 1 इधर, बैलेंस्ड, ठीक है। Now next hydrogen, इधर कितना है? 2, इधर भी 2, बैलेंस्ड हो गई। फिर नेक्स्ट है कार्बन, इधर कितना है? 1, इधर कितना है? 1। तो ये हमें इससे ये पता चला कि भाई हमें तो अपनी जो इक्वेशन है वो तो हमें बैलेंस ही मिली है, तो हमें कुछ करने की जरूरत ही नहीं है। तो फाइनल इक्वेशन is CaOH का whole twice plus CO2 gives CaCO3 plus H2O and this is our balanced chemical equation. Clear? ठीक है। Now second, zinc plus silver nitrate gives zinc nitrate plus silver. Zinc का formula Zn, silver nitrate, silver किसे कहते हैं? Ag को, Ag, nitrate NO3, silver nitrate gives zinc nitrate ZnNO3 plus silver Ag। Clear हुई इतनी बात? क्या ये मैंने सही लिखी है क्वेश्चन? अब जिसे फॉर्मूलेज नहीं आते होंगे वो तो ऑब्वियसली कहेगा हाँ ठीक है, right, but no, it is wrong, this is not true equation, because zinc के साथ जो भी कोई चीज़ है, जैसे NO3 है वो भी हमेशा ट्वाइस बनाता है, जिंक के साथ OH हो वो भी हमेशा ट्वाइस बनाता है, जिंक के साथ क्लोरीन हो वो भी हमेशा ट्वाइस बनाता है। तो आपको ये चीज़ ध्यान में देनी है कि जिंक के साथ कोई भी कंपाउंड बनेगा तो उसके साथ लास्ट में 2 जरूर आएगा। क्लियर इतनी बात? चाहे वो कुछ भी कंपाउंड बन रहा है, कुछ भी कंपाउंड है, डजेंट मैटर। क्लियर है? तो ये जो NO3 वाला सीन है ना, ये आपको पता होना चाहिए था। बहुत बच्चे ऐसे हैं उसे करके NO3, अच्छा इधर भी इधर भी डिस्प्लेसमेंट हो गई और बैलेंस्ड हो गई, क्लियर है। बट अगर हम इसमें देखें तो चेंज सिर्फ कहाँ होगा? अब NO3 का पूरा कंपाउंड 1, जिंक 1, NO3 2 1, कितना हुआ? ये 2 है तो हम 2 की मल्टीप्लाई यहाँ करेंगे और फिर सिल्वर भी 2 कर देंगे, ठीक है। बाकी जिंक तो बैलेंस था ही, तो हमारी जो फाइनल इक्वेशन आएगी वो आएगी Zn plus AgNO3 gives ZnNO3 का whole twice plus 2Ag। Clear? आ गई समझ में? ऑफ कोर्स I गई होगी, इतनी बार जो पढ़ा चुके हैं। अब aluminium plus copper chloride gives, सबसे पहले हमें सिंबल पता होने चाहिए कि सिंबल क्या है एल्यूमिनियम का, Al, copper chloride is CuCl2 gives aluminium chloride AlCl3 and copper is Cu। दूसरी चीज, एक फैक्ट तो हमने बताया जिंक का, अब कॉपर के होते हैं दो फैक्ट, Cl2 ठीक है, हमेशा अगर क्लोरीन है, ब्रोमीन है, आयोडीन है, सब में 2 ही आता है, और जो सिंगल वाला है उसे हम बाद में बताएंगे आपको। क्लियर? ठीक है, अब उसके बाद अब फिलहाल आपके में जितना है उतना ही समझ लें। तो एल्यूमिनियम में हुआ 1, एल्यूमिनियम में होता है 3 का ज्यादा आता है। ठीक है, इधर कॉपर कितना हुआ 1, क्लोरीन 2, एल्यूमिनियम 1, क्लोरीन 3 और कॉपर 1। क्लोरीन ने यहाँ 3 ने गड़बड़ कर दी है, यहाँ पे थे 2, यहाँ हो गए 3, तो इसको 3 कैसे बनाए, तो इससे अच्छा तो इसी को इवन बना लेते हैं। तो इवन बनाने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर कर देंगे 2 से मल्टीप्लाई, तो ये भी 2 और ये 6 हो गया। तो क्लोरीन यहाँ 6, यहाँ 2 है तो ये 3, तो ये 2 और ये 6, इस बार इसने इसे चेंज कर दिया। तो कॉपर को जाना है कहाँ, सॉरी 3 हो जाएगा ये, कॉपर यहाँ पर जाकर बोल देगा अच्छा चलो मैं यहाँ लग जाता हूँ, मैं तो अकेला हूँ। ठीक है, आगे इतना समझ में। अब लेकिन एल्यूमिनियम कह रहा है कि मैं नहीं हूँ, तो एल्यूमिनियम जाएगा इसके पास, 2 आ गया एल्यूमिनियम। तो जो हमारे पास फाइनल इक्वेशन होगी वो जाएगी 2Al plus 3 CuCl2 gives 2AlCl3 plus 3 copper. Clear हुई इतनी बात, आगे इतना पॉइंट समझ में? ठीक है, अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट है हमारे पास barium chloride and potassium sulphate gives barium sulphate and potassium chloride. तो बेरियम क्लोराइड का फॉर्मूला मैंने आपसे क्या कहा था, सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, हमें सिंबल और फॉर्मूला याद होना चाहिए। क्लियर हुई इतनी बात? तो बेरियम क्लोराइड होता है BaCl2। Clear इतनी बात? ठीक है, बेरियम के साथ अगर आपको आयोडीन मिल जाए तो भी 2, BaI2, ठीक है, BaBr2। Clear हुई इतनी बात? अब उसके बाद आता है हमारे पास पोटेशियम सल्फेट। पोटेशियम सल्फेट का फॉर्मूला होता है K2SO4 gives barium sulphate, means to say BaSO4 plus potassium chloride क्या होता है KCl। लेकिन SO4 2 के नहीं आता। आपको ये नोटिस करना है कि यहाँ पे हमने क्या बताया, सिर्फ आयोडीन, ब्रोमीन और क्लोरीन के साथ 2 आता है, इसके साथ नहीं आता। जब आप बनाने लगेंगे क्वेश्चंस तो आपको फॉर्मूलेज याद हो जाएंगे। कुछ होते हैं ऐसे जिनमें आपको याद, अब जिंक है, जिंक क्लोरीन के साथ तो 2 आएगा, लेकिन जिंक को अगर हम SO4 के साथ लेंगे तो उसके साथ 2 नहीं आएगा। ठीक है, आगे इतनी बात समझ में? तो आप फॉर्मूले याद कर लें या फिर तरीका, वो एक ही बात है, बट ये रटने वाला हो गया, फॉर्मूले याद कर लो इससे। तो बेरियम का कितना है 1, क्लोरीन का 2, पोटेशियम का 2, सल्फेट का 1, because पूरा सल्फेट गया है वहां पे। Barium 1, sulphate 1, potassium 1 and chlorine 1। ठीक है, आपको एक चीज दिख रही होगी, सिर्फ क्लोरीन और पोटेशियम ये दो चीज ऐसी हैं जो दो दो हैं, बाकी सब एक है, तो हम 2 यहाँ लगा देंगे। और जो हमारे पास फाइनल इक्वेशन बन के आएगी वो आएगी ये।
gives BaSO4 plus 2KCl। Clear हुई इतनी बात? ठीक है, तो I think हमारे ये 4 ही पार्ट्स हैं। Thank you so much, bye bye, take care, God bless you. और पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए।